हलो बच्चों अब तक आप कई प्रकार के अमलों से परचित हो चुके हैं जैसे कि HCl, H2SO4, HNO3 आदी जानते हैं ये अमलिय गुण क्यों प्रदर्शित करते हैं क्योंकि ये जली विल्यन में हाड्रूजन आयन मुक्त करते हैं तो क्या यदि जली विल्यन ना हो तो ये हाड्रूजन आयन मुक्त नहीं करेंगे यनि कि अमलेगुण प्रदर्शित नहीं करेंगे आईए आज हम एक क्रिया कलाप के माध्यम से ये जानने का प्रयास करते हैं बच्चों इस क्रिया कलाप के लिए हमें कुछ विल्यनों की आविश्यक्ता होगी जैसे सोडियम क्लोराइट का विल्यन तथा सांद्र सल्फ्यूरिक ऐसे और हमें चाहिए होगा नीला लिटमिस पेपर आईए ये क्रिया कलाप करते हैं इसके लिए मैंने जो सोडियम क्लोराइट का विल्यन लिया है इसमें मैं सांद्र सल्फ्यूरिक एसेड धीरे धीरे परकनाली के सहारे डालती हूँ जब मैं सोडियम क्लोराइड में एस्ट्रेस फोर्क डालोंगी तो यहां पर एस्ट्र गैस निकलेगी और यह एस्ट्र गैस नीले लिटमिस चुकी अमली होती है इसलिए नीले लिटमिस पेपर को लाल कर देगी अरे यह नीला लिटमिस पेपर तो लालरंग में परिवर्तित ही नहीं हुआ इसका मतलब यह है कि एस्ट्र गैस चुके शिसक है और इसलिए यह अपने हाईडरोजेन आयन रिमूव नहीं कर रही है और इसलिए यह नीला लिटमिस पेपर लाल रंग में परिवर्थित नहीं हो रहा है चलिए इसी क्रिया कल आपको हम पुन हद हो रहाते हैं मैं सोडियम क्लोराइट के विलियन में एस्ट्वेसोफोर डालती हूँ और इसके सामने अब घीला लिटमस पेपर रखती हूँ अब देख रहे हैं कि यह नीला लिटमस पेपर जो नीले रंग का था लाल रंग में परिवर्थित हो गया है तो बच्चों देखा आपने जब हमने निकास नली के सामने सूखा लिटमस पेपर रखा तो कोई रंग परिवर्थित नहीं हुआ और लेकिन जब हमने इससे गीला लिटमस पेपर निकास नली के सामने रखा तो यह लाल रंग में परिवर्थित हो गया ऐसा क्यों हुआ वो इसलिए बच्चों क्योंकि अमल जली विलियन के संपर्क में आने पर ही अपने हाड्रोजन आयन मुक्त करते हैं और अमली स्वभाव प्रदर्शित करते हैं इसी प्रकार बहुत सारे पदार्थ जैसे की सोडियम हाड्रॉकसाइड अमोनियम हाड्रॉक जली विलियन के संपर्क में आने पर ही अपने हाड्रॉकसाइड आयन मुक्त करते हैं इन्हें हम छार कहते हैं तो आप अच्छी तरह से समझ गए कि अमल और छार क्या होते हैं अब ये प्रयोग आप अपनी प्रशाला में भी जरूर दोराईएगा